नमस्कार सातियों मैं आपका दोस्त लिखक बिजनेस कोच डॉक्टर उच्वल पाटनी बोल रहा हूँ इस सब्ता ऐसा क्या हुआ कि पूरी दुनिया में हलचल मज गई है अच्छे यहीं मैं आपसे पूछू हूँ कि आपके हिसाब से वर्ल्ड का सबसे रिस्पेक्टेड ब्रांड कौन सा है सबसे स्टाइलो ब्रांड सबसे प्रेस्टीजियस ब्रांड तो शायद आप में से अधिकांश लोग एपल का नाम जरूर लेंगे तो एपल के फाउंडर स्टीव वोजनियाक ने ऐसा क्या कह दिया कि भारती इस टालवाट्स हिल गए स्टीव वोजनियाक ने कहा इंडिया के लोगों के सक्सेस का माइना ही अलग है यहां के लोगों का सक्सेस का आर्थ यह अच्छे से पढ़ाई करो कैसे भी करके एक अच्छी सी नौकरी करो शादी करो हो सके तो एक मर्सडिज खरीद लो और इतना ही ओवर ओल मिलाके इनके सक्सेस का पैरामिटर है साथियो जैसे ही स्टीव वोजनियाक ने कहा पूरे ट्विटर पर वार चड़ गया टॉप के इंडियन लोग रिप्लाई करने लगे और स्टीव जॉब्स ने एक कदम और आगे बढ़के ये भी कह दिया कि इंडिया में इनोवेशन होई नहीं सकता उन्होंने कहा इंडिया की जो बड़ी आईटी कंपनी इन्फोसीस है वो भी एक सीमागे परे नहीं जा सकती वो भी इनोवेट नहीं कर सकती और प्रश्न ये उठता है कि सबको इतना इरिटेशन क्यों हो गया इस्टीव वोजनियाग की बात पर इस्टीव वोजनियाग की कुल संपत्ती 649 करोड किये और उसका जवाब किस ने दिया आनन्द महिंद्रा ने जिसकी संपत्ती 10,000 करोड किये आनन्द महिंद्रा ने इस्टीव वोजनियाग से कहा आप अगली बार आईए सुर बदले बे मिलेंगे लेकिन प्रश्ण यह है क्या इस्टीव वोजनियाग ने जो कहा वो सच है क्या हम भारतिये पढ़ाई के नाम पर सिर्फ एक अच्छी नौकरी के लिए पढ़ाई करते हैं सिर्फ क्लास में नंबर स्कोर करने के लिए पढ़ाई करते हैं यदि मैं आज आपसे कहूं कि स्टीव वोजनियाग ने कुछ गलत नहीं कहा तो शायद आप में से कुछ लोगों को बुरा लग जाए लेकिन मैं आज आपसे प्रश्ण पूछता हूं आपका बच्चा जिस स्कूल में पढ़ता है वहाँ क्या चीज का वार है क्या एक एक नंबर का वार नहीं है आपका बच्चा इस्कूल में डाट निखाया जब उसके नंबर कम आए क्या आपके बच्चे ने कभी कोई तोड़ फोड़ कोई नहीं चीज क्रियेट करने की कोशिश की तो उसको सराना मिली या बदले में पेरेंट्स को बुलाया गया कि देखो आपका बच्चा क्या करता है साथियों हमारे इंडियन स्कूली सिस्टम में एक्स्प्रिमेंट और रिसर्च के लिए कोई जगा नहीं है यहां तक की टीचर ने जो अंसर सिखाया है उसकी जगा आपने दूसरा अंसर लिख दिया तो टीचर आपकी क्लास ले लेगी कि क्या कहीं ट्योशन जा रहे हो आपका बच्चे स्कूल में पढ़ता होगा हम सब के बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं आज स्कूल में जो क्राफ्ट का साइन्मेंट मिलता है वो कौन करता है क्या आपको लगता है बच्चा करता है गलत या तो वो उसकी मा करती है या उसकी बड़ी बहन करती है या हर शहर में धेर सारे ऐसे एजेंसिस खुले वे हैं ऐसे आर्टिस्ट बैठे जिनको पता है स्कूल में किस क्लास वालों को क्या जमा करना चाहिए मजे से हजारों रुपए चार्ज करते हैं माएं उनसे बनवाती है और ले जाके स्कूल में सम्मिट कर देती है हमारे देश की क्रियेटिविटी मैं आज यहां खड़ा हूँ मैं क्यों पता है इस्टी वोजनियाक के बात से सहमत हूँ क्योंकि मेरे आफिस में कुछ दिन पहले कुछ पदों के लिए इंटर्विव हुए जिसमें प्यून के पद के इंटर्विव के लिए कई MA और कई MCOM लोगों ने अपलाई किया और बुलते वक्त मेरे को पीडा या था पीडा जब मैंने उसको मना किया तो वह मुझसे कहता है कि सर उपर भी नौकरी नहीं मिलेगी नीचे भी नौकरी नहीं मिलेगी तो क्या करेंगे हैं हमारे देश की स्थिती ऐसी है कि ट्वेल्थ क्लास में पढ़ने वाले को डीडी बनाना नहीं आता चेक साइन करना नहीं आता वो पोश्ट अफिस में जाके एक छोटा सा प्रोसेस नहीं कर सकता कई बार ये सम्मा हुए कि उसमें बैंक तक में कदम न रखाओ ये कैसी एजुकेशन विवस्था है जो फेल होने की इजाज़ती नहीं देती जो प्रयोक करने की इजाज़ती नहीं देती कुछ दिंपूर फ्लाइट में मैं जे अमेरिका का एक प्रोसेसर मिला वो कहता है हमारे बच्चा स्कूल पास होते होते हैं और फर्स सेकेंड यूजी तक आते हैं वो कई बार अपने बिजनेस शुरू करके फेल हो चुका होता है और हमारे बच्चा ग्रेजवेट होते तक भी मा के पल्लू से बंदा हुआ रहता है वो कहते हैं हमारे बच्चा कपड़ा दो लेता है हमारे बच्चा फीडवर्क कर लेता है हमारे बच्चे को गाड़निंग आती हमारे बच्चा मशीन सुधार लेता है हमारे बच्चा एडवेंचर कर लेता हमारे बच्चा करता है कुछ नहीं करता क्योंकि उसके घरवाले ह ये ही चलता रहा ना भारत पढ़े लिखे जोगों का देश बन जाएगा पढ़े लिखे नमपलॉइबल लोगों का देश और मुझे याद पढ़ता है कुछ साल पहले नासकाम के जो हेड थे उन्होंने एक बयान दिया Indian youth are unemployable हम degree धारी है लेकिन हमें आप रोजगार नहीं दे सकते क्योंकि हमको एक application लिखना नहीं आता हमको शॉट हेंड नहीं आता हमको typing नहीं आती हमको ठीक से English नहीं आती हमको ठीक से Hindi नहीं आती हम ऐसे विचित रियुग में फस गया है जहाँ पर tier 2, tier 3 city के बच्चे को अब इंग्लिश भी नहीं आती ठीक से और वो हिंदी में भी 77, 68, 68 पच्चासी नहीं बोल सकता वो खताम हो गया हो ना इधर करा ना इधर करा तो अब क्या करें देश को कलरको का देश बना दे अब क्या करें और जिस पर इतराते हो सत्या नडेला इंद्रा नुई ये इंडिया ने बड़ा किया गया इनको ये सब की प्रतिवा फॉरेन में जाके जब इन्होंने होते रही है खुश लेकिन वही सत्या नडेला हिंदुस्तान में रहते तो निपड जाते हो वहीं इंद्रा नुई हिंदुस्तान में रहती तो आदे समय वो घर में बच्चों को बैलेंस करने में बाद में सास्ता सुर को बैलेंस करने में उसके वाद समाच को बैलेंस करने में उसके अद वर्क प्लेस को बैलेंस करने में खतम हो जाती है यहीं इंडिया है क्या हम ऐसे इंडिया से अगली सदी में जाएंगे आज इस केश इस्टेडी के माध्यम से मैं आपको जगाना चाहता हूँ क्योंकि हमारा काम यही है Excellence Gurukul और VIP जैसे प्रोडामें में लोग आते हैं अलग-अलग case study से हम उनको जगाते हैं उनको सोचने में मजबूर करते हैं देखिए दुनिया में क्या हो रहा है दुनिया क्या कर रही है तो साथियों आज हमको सोचना होगा कि ऐसे पढ़ाने से क्या ना पढ़ाना अच्छा है या हम सब मिल के आवाज उठाएं इस देश के education system को प्रयोक shield बनाने के लिए इस देश में असफलता को सम्मान दिलाने के लिए क्योंकि जीतने के पहले हारना जरूरी है नहीं तो हार से इतना भय पैदा हो जाएगा कि जीतने की कोशिश भी नहीं करोगे यहां तक कि ट्राई नहीं करोगे इस देश में रिसर्च का environment डेवलप करने के लिए इस स्थिती इतनी विचितर है कंप्यूटर में आज जो book school में पढ़ाई जा रही है वो technology तीन साल पहले obsolete हो चुकी है लेकिन पुस्तक बदली नहीं गई वर्ड की जिन चीजों के बारे में आज हमारा education system बात कर रहा है वो चीजे आधी से जादा obsolete हो गई है और पुस्तके बदली नहीं गई है टीचर को नहीं पता है जब टीचर को नहीं पता और पुस्तक नहीं बदली और engineering college के अंदर demo के लिए जो machine थी वो machine 20 साल और 50 साल पुरानी है BCA जैसे course में जो व्यक्ति जिस computer पे चला रहा है वो computer 10 साल पुराना है ये बनेगा India इस तरीके से हम बनेगे इस तरीके से हम इंडिया से निकल के दुनिया में जहां जहां भी कोई achieve करेगा उसको भारती मूल भारती मूल भारती मूल बोलके खुस होते रहेंगे अब भारती मूल नहीं भारत में talent पैदा करना होगा इसके लिए मैं आपसे आगरा करता हूँ यदि आप मेरी बात से सेमत है कि भारत का education system रद्दी और कबार है इससे हजार गुन अच्छा तो हमारा गुरुकुल साथ पुराने जमाने का रिश्यो मुनियों का जहां पर बच्चों को शस्त्र चलाना सिखाय जाता था जहां बच्चों को इंटेलेक्चों फिजिकल सारे असपेक्ट पर ध्यान दिया जाता था आज कुछ असपेक्ट न है बच्चा आपका बच्चा एक्जाम में क्या नमबर लाया और मेरा बच्चा क्या नमबर लाया ये इंडिया सुपर पावर नहीं बन सकता मेरी कड़वी सच्चाई सुन लिजे यदि इंडिया का एजूकेशन सिस्टम ऐसा रहा हम कभी सुपर पावर नहीं बन पाएंगे हम आउसत कलरकों का देश बन के रह जाएंगे हम पूरी दुनिया के लोगों के लिए काम करेंगे और पूरी दुनिया हमको नौकर बना के रख लेगी जो अंट्रप्रोर्स का देश था वो नौकरों का देश हो जाएंगे यदि आप मेरी बात से सहमत है कि भारती एजुकेशन सिस्टम को स्क्रैप करके प्रैक्टिकल एजुकेशन सिस्टम जिसमें प्रैक्टिकल लर्निंग हो जिसमें इंटेलेक्चुल जिसमें सोलफूल जिसमें फिजिकल जिसमें अपने आप से एकांत में बात करना सिखाय ज जिसमें खुद का स्वाट, स्ट्रेंट, विकनेस, अपॉर्शनिटी, थ्रेड जैसे अनालिसिस करना सिखाय जाए, जिसमें लिसनिंग पे जोर दिया जाए, जिसमें प्रेक्टिकल, प्रेक्टिकल पे फोकस हो, ऐसा एजुकेशन सिस्टम यदि लाना है, तो आपको इस जादा का ट्रेंडिंग वीडियो बनाना पड़ेगा, यदि आपको अपने बच्चों को बचाना है, ने तो कल आपके माता पिताओने पर आपको अफसोस होगा, क्योंकि आपके बच्चे पुछेंगे, बड़ेों के इस से अच्छा तो पापा नहीं पढ़ाते तो करिए कि उन कमेंट्स की आवाज की गूंज से हम पूरे देश को हिला सकें, साथियों यदि आपने अब तक उज्वल पाटनी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो मेरा आपसे आगरा है कि अपने भीतर के इंसान को जिन्दा रखने के लिए, खुद को अ जिससे कि ये वीडियो आपको लगातार मिलते रहें, और अंतिम चीज इतने कमेंट्स करिए, इतने कमेंट्स करिए, कि पूरा देश हिल जाए, और मैं यहां से आपको वदा करता हूँ, मैं कमेंट्स को व्यक्तिगत रूप से देखूँगा, मैं एक एक कमेंट्स को दुर्भागी साली हैं, हम न तो सैनिक है जो सीमा पे खुन बहा सके ना सुतंता संग्राम सिनानी है जो जान दे सके तो अब इस आजाद भारत को वचाना यही आपकी और हमारी जिम्मेदारी है और आपको इस महायग्य में मेरा साथ देना होगा शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू